हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड, जिसे CDSL के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, हम सबने ही ये नाम सुना भी है। आप अगर शेयर बाजार में काम कर रहे हो तो आपको CDSL या फिर NSDL से यहाँ पर मैसेज भी आ, मेल पे रिसीव होते होंगे, ठीक है, कि आपके आपने ये शेयर खरीदा है, आपके ये शेयर हमारे पास है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये काम करती हुई नजर आती है। तो CDSL है क्या, ठीक है, शेयर को पीछे वीडियो बनाने के पीछे मकसद क्या है, क्या यहाँ से शेयर भागने वाला है, क्या यहाँ से शेयर गिरने वाला है, क्या हमें यहाँ पर शेयर लेना चाहिए या किसी के पास है तो क्या बेच देना चाहिए, उन सभी चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो अगर हम यहाँ पर CDSL की बात करें तो CDSL जो कंपनी है, ठीक है, वो यहाँ पर जितने भी आपके डीमैट अकाउंट्स है, ओके, मोस्टली 80% मार्केट शेयर की अगर हम बात करें तो वहाँ पर सारे के सारे डीमैट अकाउंट कहीं ना कहीं इस पर्टिकुलर कंपनी से रिलेटेड है, ठीक है, ये उनको मैनेज करता है। आपके पास आप जो भी शेयर यहाँ पर मार्केट में खरीदते हो, ठीक है, या बेचते हो, उसका जो पूरा चिट्ठा है, मतलब उसका लेखा जोखा है, वो सारा का सारा ये कंपनी करती हुई नजर आती है। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे providing service to all market participant, exchange, clearing corporation, depository participant, DPs, issuers and investors. It is a facility, it is a facilitator for holding of securities in the dematerialized form and and enable form security transaction. ठीक है ना, सारा का सारा डेटा इनका डीमैटरियलाइजेशन तरीके से यहाँ पर इनके पास सेव रहता है, इनके पास पूरा पूरा डेटा यहाँ पर नजर आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, दो ही डिपॉजिटरी है, NSDL, CDSL, और CDSL उसमें नंबर वन प्लेयर यहाँ पर नजर आता है। ठीक है, और अच्छा खासा कंपनी का बिजनेस मॉडल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी किस तरीके से काम करती है। और इसके सबसे ज्यादा शेयर अगर हम बात करें तो किसके पास है, इसके सबसे ज्यादा शेयर है BSE Bombay stock exchange के पास है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं CDSL, ठीक है, मार्केट में जितने भी यहाँ पर अकाउंट ओपन हुए हैं, ठीक है, उसमें से सबसे बड़ा पार्ट यही रखता है CDSL। 25 ईयर का यहाँ पर ये कंपनी को हो चुके हैं लगभग लगभग। यहाँ पर आप जान, जा, देखोगे तो और यहाँ पर जान के जान सकते हो इसके बारे में, इस कंपनी के बारे में, कंपनी क्या क्या करती है, क्या क्या सर्विस प्रोवाइड करती है, ठीक है, किस तरीके से आपका केवाईसी रखती है, किस तरीके से आपके स्टॉक्स की यहाँ पर एक तरीके से बात करें रक्षा करती हुई नजर आती है। मीन्स सारा का सारा डेटा यहाँ पर इनके पास नजर आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके पास जो अकाउंट है लगभग 9.07 करोड़ के यहाँ पर अकाउंट है, ठीक है, इन, इनके पास में आप यहाँ पर आप जाके एक बार देख सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं कंपनी की कि कंपनी यहाँ पर लेना चाहिए, बेचना चाहिए, उस सब चीज़ों से रिलेटेड। ठीक है, इसके फंडामेंटल्स देखेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए।
बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखे। जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना यहाँ पर पैसा बनाएँगे। तो यहाँ पर आप देखोगे तो आपको पता चलेगी कि ये जो शेयर है, ये भी शेयर एक स्मॉल कैप शेयर है और हमारा हमारे चैनल का नाम भी I am Smallcap Investor है। मतलब हम सभी यहाँ पर स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, मोस्टली। क्यों? क्योंकि पैसा बनाना है तो यहीं पर ही बनेगा। इसके अलावा सीखने का तरीका है, वीडियोस देखिए। वीडियोस के अलावा आप यहाँ पर चाहे तो double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए अपने कॉन्टैक्ट में हमारे नाम से। और basics to advance technical research fundamental, कब लेना है कब बेचना है, कब शेयर भागता है कब शेयर गिरता है, क्यों भागता है क्यों गिरता है, कैसे भागता है, कौन सा शेयर भागता है, वो सारे के सारे जवाब इस पर्टिकुलर कोर्स में यहाँ पर मिल जाएँगे। बीस हजार रुपए का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग दी जाएगी। इसके अलावा ऑनलाइन नोट्स दिए जाएँगे और एक बार कोर्स करने के बाद छह महीने का जैसे जैसे मैं पढ़ाऊंगा उसको फॉलो कर लीजिएगा। दुनिया के किसी मार्केट में काम करिएगा, पैसा बनता हुआ नजर आएगा। WhatsApp group है, बारह सौ रुपये आप देके यहाँ पर हमारे WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं। ओके, जहाँ पर मैं केवल अपने स्टॉक्स को पोस्ट करता हूँ, याद रखिएगा मैं अपने रिसर्च स्टॉक्स को केवल पोस्ट करता हूँ, ठीक है, बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं देता। इसके अलावा अगर किसी को साथ में काम करना है, किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है, तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करें, साथ में यहाँ पर काम करके देखें, ठीक है, तीन महीने छह महीने, तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि हम किस तरीके से काम करते हैं और हमारे बताए हुए स्टॉक्स किस तरीके से अच्छे खासे रिटर्न देते हुए नजर आते हैं। आगे बढ़ते हैं, CDSL का काम हम यहाँ पर देख चुके हैं। स्मॉल कैप कंपनी है, 47 का पी है, इंडस्ट्री का पी 29 का, महंगा नजर आएगा, बट याद रखिएगा जितनी भी अच्छी चीज है ना हमेशा महंगा मिलेगी। आर ओ सी आर ओ ई काफी बेहतरीन यहाँ नजर आता है, किसी तरीके का डेट नहीं है, किसी तरीके की प्लेजिंग नहीं है। चार चौदह सौ तीस रुपए का हाई लगाया है, बुक वैल्यू बड़ी कम यहाँ नजर आती है। फेस वैल्यू देखे तो 10 की यहाँ पर फेस वैल्यू है, तो आगे चल के आपको स्प्लिट भी मिल सकता है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की देखे, जब यहाँ पर शेयर आया था 2017 में, उसके बाद शेयर एक, एक अच्छी खासी कंसोलिडेशन के बाद भागता हुआ नजर आया। उसके बाद आप देख सकते हैं मार्केट में गिरावट हुई, ये शेयर भी गिरा और नीचे से अच्छा खासा इसने बाउंस बैक दे दिया है और शायद अब यहाँ से ये शेयर एक ऐसी रेंज में पहुंच गया है जहां पर ये शेयर आपको केवल नीचे, नीचे की तरफ डाउन साइड कम और ऊपर की तरफ अप साइड ज्यादा दिखाता हुआ नजर आएगा। यहाँ पर देखिए प्रोज इतने सारे हैं, कॉन्स की बात करें तो ना के बराबर कॉन्स। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट तो आपको पता चलेगा कि कंपनी जब अकाउंट इतने सारे हैंडल कर रही है, ठीक है, इतनी सारी ब्रोकरेज, ब्रोकरेज कंपनी के साथ यहाँ पर टाई अप्स है, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये जो जितने भी यहाँ पर कंपनी की सेल्स है इस वजह से बैक टू बैक क्या आ रही है, अच्छी नजर आ रही है और अच्छी आती हुई ही नजर आएगी आगे भी। इसके अलावा ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर अच्छा खासा है, 80 करोड़ का। ईयरली बेस पे आप देखोगे, क्वार्टरली बेस पे देखोगे तो हाईएस्ट एवर है। मार्जिन की बात करें तो फ्लैट नजर आता है, बट ईयरली बेस पे थोड़ा सा कम है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट अच्छा खासा यहाँ पर ठीक ठाक नजर आता है, ना इतना ज्यादा है और ना ही इतना कम है।
इसके अलावा ईपीएस भी देखोगे तो ईपीएस भी कंपनी का ठीक ठाक नजर आता है। ईयरली बेसिस पे आप देखो तो कंपनी ऐसी कंपनी ही परफॉर्म करके नजर आती है जो अपने आप को छोटे से बड़ा बना लेती है। तो 96 करोड़ से 500 साढ़े पाँच सौ करोड़ की सेल्स। ओके, नेट प्रॉफिट की बात करें 55 करोड़ से 300 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट, ठीक है। इसके अलावा रिजर्व्स की बात करें, अच्छे खासे कंपनी के पास रिजर्व्स है, लगभग ten times reserves, five times reserves हो चुके हैं, ना के बराबर बोरोइंग है। वर्किंग प्रोग्रेस में 174 करोड़ रुपीस खर्च कर रखे हैं। इन्वेस्टमेंट है, कैश है कंपनी के पास, पॉजिटिव कैश फ्लो है। ये चीज़ें बताती है कि यहाँ पर कंपनी अच्छा खासा आने वाले टाइम में भी, लॉन्ग टर्म में भी काम करती हुई नजर आएगी। और जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि इसके सबसे ज़्यादा शेयर किसके पास है, बीएसई के पास है, ठीक है। बाकी बाइंग सेलिंग यहाँ पर होती रहती है। यहाँ पर जून में बीएसई ने कुछ शेयर यहाँ पर बेचे भी है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने यहाँ पर कुछ शेयर खरीदे भी है, ठीक है। तो वो चलता रहता है, ठीक है। ये चीज़ क्या है, ये नॉर्मल है। अब बात करते हैं यहाँ पर आगे चल के इसके चार्ट की कि चार्ट क्या कह रहा है, क्या लेना चाहिए, क्या बेचना चाहिए। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल को नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखे, सीख जितना सीखोगे उतना यहाँ पर किसी के ऊपर से डिपेंडेंसी खत्म होगी, साथ में अच्छा खासा काम आप कर पाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इन नंबरों को नोट कर लीजिए, ठीक है। और इन नंबरों को नोट कर लीजिए और कोर्स कर लीजिए, WhatsApp group, और साथ में काम करिए। एक बार लॉन्ग टर्म रिलेशन बिल्ड करिए हमारे साथ, आपकी वेल्थ यहाँ पर क्रिएट होती हुई नजर आ जाएगी। बात करते हैं चार्ट की, तो यहाँ पर देखिए चार्ट ने अच्छे खासे रिटर्न दिए, फिर उसके बाद एक अच्छा खासा शेयर सोलह सौ रुपये से आठ सौ रुपये पे भी आया था, मतलब अच्छी खासी गिरावट भी आई। चार्ट को अगर देखोगे तो आपको यहाँ पर छोटा चार्ट आप देखोगे तो आपको नजर आ रहा होगा एक कप विद हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। आप देखोगे तो ये देखिए कप बनाया, कप बनाने के बाद यहाँ से क्या बन रहा है, हैंडल। और शायद जैसे ही ये इस पर्टिकुलर पॉइंट से, इस पर्टिकुलर जोन से, ठीक है, इस लाइन के ऊपर से जिन निकलेगा तो ये शेयर क्या है, ऊपर की तरफ जाता हुआ नजर आएगा और आपको एक अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर देता हुआ नजर आएगा। और वो रिटर्न कितने होंगे, वो रिटर्न होंगे आपके लगभग लगभग यहाँ देखिए उन्नीस सौ रुपये, तेरह सौ रुपये पे शेयर चल रहा है, लगभग चालीस से पचास परसेंट यहाँ पर आप देखिए तो लगभग पचास परसेंट के रिटर्न आपके सीधे बनते हुए नजर आ रहे हैं। अच्छा शेयर है, अच्छी कंपनी है, किसी तरीके की कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं यहाँ पर नजर नहीं आती। स्टेज टू जिसे कहते हैं ना, वो यहाँ पर चल रहा है और इस, इसके बाद तो कंफर्म स्टेज टू हो जाएगी। और टू बी वेरी फ्रैंक अगर मैं बताऊं, ये एक ऐसा स्टॉक्स है कि जितना गिरे उतना लो। ये एक ऐसा स्टॉक्स है जिसे आप अगर लंबे टाइम के लिए रखना चाहते हो ना, तो लोग H D F C, Reliance, इसके अलग-अलग चीज़ों के पीछे भागते हैं।
ठीक है, अब उसका जमाना गया। अब आपको CDSL एक ऐसा स्टॉक्स है जो आप अगर जितना लंबा रखोगे ना उतनी ज़्यादा आपकी वेल्थ क्रिएट होती हुई नजर आएगी और अच्छे खासे तरीके से यहाँ पर आपकी वेल्थ क्रिएट होती हुई नजर आ सकती है। तो आप क्या करिए, आप लॉन्ग टर्म के विजन से यहाँ पर सोच सकते हो, शॉर्ट टर्म के विजन से आप सोच सकते हो, बट पहले टारगेट ये है, इसके बाद यहाँ पर क्रॉस किया तो दूसरे टारगेट 1500 है, फिर उसके बाद 1600 रुपये है, इसके बाद लगभग 1700, फिर उसके बाद ये 1900 और 2000 की तरफ भागता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर जर्नी रुकने नहीं वाली, थोड़ी गिरेगी फिर भागेगा, फिर गिरेगा फिर भागेगा, और एक लॉन्ग टर्म में शायद यहाँ पर आपको बोनस भी मिलेगा। ठीक है, रिजर्व्स कंपनी के धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर कंपनी डिविडेंड की बात करें तो डिविडेंड तो अभी दे नहीं रही है, बट कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर काम भी कर रही है। ठीक है, डिविडेंड भी दे रही है, देख लीजिए, हाँ ना, अच्छे खासे डिविडेंड मिल रहे हैं, तो रखिए ऐसे शेयर को, तो लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहिए। ठीक है, और लेके भूल जाना चाहिए, ये ऐसा शेयर है। बट किसी को स्विंग करना है, ठीक है, सही टाइम पे एग्जिट करना है, एंट्री करना है, तो आप वो यहाँ पर देख सकते हैं, बट सीख के करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो इन नंबरों पे आप कांटेक्ट करिए, साथ में काम करिए। ठीक है, और अगर कोई यहाँ पर ले भी रहा है तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा लीजिए लगभग यहाँ पर पचास रुपए के आसपास का, और ऊपर की तरफ अच्छी खासी अपसाइड है। Thank you so much, God bless.